के गाईज, अगर आपको भी हैंग आउट अप में प्रॉब्लम आ रहे हैं कि लिखा रहे हैं मुझे ये प्रॉब्लम बहुत लंबे समय से आ रही थी, मैं जब भी इस आपको यूज कर्ना रहा था मुझे ये लिखा रहा थी मैंने अपना internet connection change करके try करा और मेरी सारी problem solve होगी थी और एक और method भी है जिसको try करने से आपकी problem solve हो सकती है चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को तो इस problem को solve करने के लिए सबसे पहले तो हमें अपनी device की जो setting है उसको open कर लेना यहांसे setting open करने पर यहां पर different Apts के option देख पा रही हो तो आपको नीचे स्क्रोल डाउन करना है और यहां पर option देखेगा connection and sharing तो इस option पर click कर देना और यहां पर नीचे Scroll down करने पर option देखेगा reset wi-fi mobile network and bluetooth इस option पर क्लिक कर देना यहां से जैसे मैं इस option पर क्लिक करूंगा तो यहां पर एक reset setting option देखेगा तो सबसे पहले इनको reset जुरूर कर दीजेगा उसके बाद आपको और important step पर वो करना पड़ेगा तो इसके बाद क्लिक करने के बाद data roaming option देखेगा तो जैसे मैं data roaming पर क्लिक करता हूं तो यहां पर set data daily data limit तो इसको off कर देना है और international roaming इसको always कर देना है यह सब करने बाद यहां से back आ जाना है back आने के बाद यहां से back आने के बाद यहां से back आने के बाद पर प्रिफेर network type पर क्लिक कर देना है तो इसको select करने के बाद यहां पर mobile network का option देखेगा तो इसको manual नहीं करना है, इसको automatically select है रखना है क्योंकि कभी internet connection कम जाद होता है, तो automatically best internet connection server को पकड़ लेता है use fault को enable कर देजगा, make calls using wifi को भी enable कर देजगा यह सब करने के बाद हमें के करना है, एक पर अपने device को restart करना है, और restart करने के बाद try करना है, हमारी जो भी problem आ रही थी वो बिलकुल solve हो जाएगी